हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है संजय। तो फ्रेंड, यहाँ पे पूर्व state railway east coast railway से नोटिस सामने निकल कर आ रही है। जी हाँ फ्रेंड, ये पाँच चार पाँच अप्रैल दो हज़ार इक्कीस के डेट में आई है, मतलब कल ही के डेट में, लेकिन इसे जो है आज को ये आया है और ये साइट पे फ्रेंड अभी अपलोड नहीं किया गया, लेकिन हाँ ये जो नोटिस है वो रियल नोटिस है और ये साइट पे जल्दी इसको अपलोड कर दिया जा, जाएगा। हो सकता है आज रात में ही इसको अपलोड कर दिया जाए और कल सुबह से ये जो है नोटिस बोर्ड पे भी फ्लैश होने लगेगा। तो फ्रेंड इसको समझते हैं कि ये क्या नोटिस है और इसके इसमें दो हो जा रहा है फ्रेंड, दो रास्ते बन जा रहे हैं। एक किसी कैंडिडेट को जो है इससे खुशी की खबर है और किस कुछ कैंडिडेट के लिए थोड़ा दुख की खबर भी है। तो चलिए जानते हैं कि क्या है इसमें। तो फ्रेंड ये देखिए आप यहाँ पे कार्यालय ऑफिस ऑफ प्रमुख कार्मिक अधिकारी, principal chief personnel officer, rail सदर चंद्रशेखरपुर भुवनेश्वर, ठीक है, ईस्ट कोस्ट रेलवे। यहाँ आपका जो है डेट दिया गया है और यहाँ पे आपका जो है लेटर नंबर दिया गया है। तो किसको लिखा गया है ये, तो डा divisional railway manager east coast railway wait Khurda and S B P T P. तो विषय क्या है फ्रेंड यहाँ पे देखिए, तो किस संबंध में ये लेटर नोटिस को निकाला गया है, तो diversion of panel for the post of ALP against C E N zero zero one दो हज़ार अठारह empanel candidate by R R B Bhubaneswar and R R B Secunderabad. तो फ्रेंड इसमें जो है 400 एल पी कैंडिडेट को जो है सी ई एन जीरो वन दो हज़ार अठारह वाले कैंडिडेट को जो इम्पेनल कैंडिडेट है उनको जो है डाइवर्सन के थ्रू जो है, तो किस बोर्ड के, तो आर आर बी भुवनेश्वर और आर आर बी सिकंदराबाद के कैंडिडेट को जो है डाइवर्सन के थ्रू जो है लेने का बात किया जा रहा है। तो इनको डाइवर्जन जो कहाँ देना है फ्रेंड, चलिए उसको देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा गया है। तो फ्रेंड यहाँ पर with reference of the above caption subject railway board has approved East Coast Railways proposal to divert 400 empanel ALP candidate to South Eastern Railway, hence competent authority desire the following. तो फ्रेंड इसमें जो है 400 कैंडिडेट को जो एलपी के इम्पेनल कैंडिडेट है ईस्ट कोस्ट रेलवे से, तो उनको जो है साउथ ईस्टर्न रेलवे जोन में जो है वो भेजा जा रहा है। तो अब इसमें फ्रेंड ये बात जो है, ये जो नोटिस निकला तो इससे फर्क पड़ेगा वेटिंग कैंडिडेट वालों के लिए, ये दुखी खबर है, क्योंकि जो है साउथ ईस्टर्न रेलवे में जो एस सी आर में आपका जो है वो आपका आर आर बी मालदा भी आता है, ठीक है, आर आर बी मालदा, कोलकाता और आर आर बी रांची भी जो है उसमें आता है। तो तीनों बोर्ड के कैंडिडेट जो है इसके उनको इफेक्ट जरूर पड़ेगा। तो इफेक्ट किस कैंडिडेट को पड़ेगा, तो फ्रेंड इससे जो है वेटिंग कैंडिडेट या standby Candidate को फर्क पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वे लोग जो है ऐसे ही वेटिंग में है, चूँकि मेन पैनल का जो है उन लोगों का ज्वाइनिंग हो चुका है और लोग ऐसे ही वेटिंग में है। और अगर चार सौ कैंडिडेट जो एलपी के कैंडिडेट को अगर साउथ ईस्टर्न रेलवे जोन में ये जोनल का इशू हो जा रहा है तो जोन में अगर भेज दिया जाए तो अब इससे पता नहीं चल रहा है इस नोटिस से कि इन कैंडिडेट को जो आरआरबी रांची में शिफ्ट किया जाएगा 400 या आपका जो है कोलकाता में या मालदा में शिफ्ट किया जाएगा, लेकिन हाँ साउथ ईस्टर्न रेलवे में शिफ्ट किया जाएगा। तो साउथ ईस्टर्न रेलवे में आपका मालदा, रांची और कोलकाता तीनों आता है, तो तीनों के वेटिंग कैंडिडेट के लिए बहुत दुखी खबर है। लेकिन साथ ही जो है ईस्ट सेंट्रल रेलवे के ऐसे कैंडिडेट जो जो मेन लिस्ट के कैंडिडेट थे वो इंतज़ार कर रहे थे अपना जो है ज्वाइनिंग आने का, तो उनके लिए एक अच्छी खबर हो सक, हो रही है कि उनको जो है जल्दी से वहाँ पे अप्रूव मिल जाएगा। लेकिन जो है ये रेलवे का कुछ पॉलिसी इशू के कारण जो है इनको वेटिंग कैंडिडेट जो है rrb मालदा के और कोलकाता के और रांची के, इनको जो है ये भुगतना पड़ रहा पड़ेगा। हो सकता है उनका जो है और लेट हो और वेटिंग भविष्य में अगर कमी होती है, वेटिंग से वैकेंट सीट होता है तो उनको जो है दिया जाएगा। लेकिन ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तो ये क्या कारण इसमें दिया गया है। पहला कारण देखिए तो लिखा है इसमें no candidate should be sent for training till further order from amongst candidate waiting to join join training. तो फ्रेंड इसमें कहा जा रहा है कि एक भी कैंडिडेट को जो है अभी ट्रेनिंग के लिए नहीं भेजा जाएगा। कब तक के लिए? तो फर्दर अपडेट, फर्दर ऑर्डर तक के लिए, अगले आदेश तक के लिए कोई भी कैंडिडेट को भुवनेश्वर का और साउथ सिकंदराबाद का कैंडिडेट को ट्रेनिंग के लिए नहीं भेजा जाएगा। ठीक है, दूसरा क्या है, willingness of the said candidate as in para one इसमें above may be obtained in the attached option form and submitted to this office of further direction within बीस डेज। तो फ्रेंड एक विलिंगनेस फॉर्म आपको जो है भर के देना है किस कैंडिडेट को, जिन आपके भुवनेश्वर कैंडिडेट को, ठीक है, ईस्ट कोस्ट रेलवे के कैंडिडेट को जो है एक उनको जो मेल सेंड कर दिया गया है, ठीक है, उनको एक विलिंगनेस, विलिंगनेस मतलब होता है सहमति पत्र, सहमति पत्र एक आपको जो है भर के देना पड़ेगा। तो उसको भी हम लोग आगे जो है इसमें डिस्कस डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या लिखा है देखिए, please treat it treat the matter as most urgent. तो इसको आप जो है मोस्ट अर्जेंट मैटर के तौर पर इसको ट्रीट कीजिए। The issue with the approval of GM, तो जीएम को जो है इसमें अप्रूव कर दिया गया है, जीएम जो है इसमें अप्रूव कर दिया है। और इसमें देखिए चेयरमैन यहाँ पे railway requirement cell east coast railway का यहाँ पे साइन हो जा रहा है और ये देखिए पाँच का ही डेट में साइन किया गया है। और यहाँ पे नोट क्या दिखा है देखिए नोटिस बोर्ड में, option option form may be email to the candidate through valid email ID giving them two week time to respond. तो फ्रेंड इसमें जो है दो वीक का दो वीक का समय इसमें दिया गया है। आपको जो एक विलिंग फॉर्म जो है भेजा गया है उसमें आपको ये सहमति लिख के देना है कि हाँ मुझे जो है South Eastern Railway में शिफ्ट किया जा रहा है। यहाँ पे आप इसको देख सकते हैं ये इस फॉर्मेट को। Option form for the diversion of ALP panel for to S E R, यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट का नाम है, रोल नंबर है, नेम है, कैंडिडेट, डेट ऑफ बर्थ, ये सब है। ठीक है, और इसमें जो है क्या लिखा है देखिए, I I hereby clarify that I am the candidate empanel for empanel for ALP post as per above detail. I understand that East Coast Railway is not in a option to appointment in near future, hence I declare that I am, यहाँ पे आपको लिखिए अपना नाम, willing not willing to be appointed in South Eastern Railway. मतलब जो है मैं ये घोषणा करता हूँ कि मैं जो है एलपी पोस्ट के लिए सेलेक्ट हुआ हूँ और जो कैंडिडेट जो सॉरी ईस्ट कोस्ट रेलवे जो है अभी मुझे ज्वाइनिंग नहीं दे रहा है, अपॉइंटमेंट नहीं दे पाएगा, जिस कारण से मैं जो है मैं सहमति देता हूँ कि मुझे जो है South Eastern Railway जोन में भेजा जाए। यहाँ पे कैंडिडेट का सिग्नेचर है। तो फ्रेंड इससे जो है मेन कैंडिडेट वालों को जो है कुछ असर नहीं पड़ेगा जो साउथ ईस्टर्न रेलवे के मेन कैंडिडेट वाले हैं, लेकिन हाँ इससे वेटिंग कैंडिडेट वालों को बहुत असर पड़ेगा फ्रेंड, बहुत असर। क्यों? क्योंकि 400 कैंडिडेट एलपी के कैंडिडेट अगर दूसरे जोन से अगर आके SER में अगर उनको जो है ज्वाइनिंग दे दिया जाता है, तो यहाँ के जो वेटिंग कैंडिडेट इस इंतज़ार में थे कि यहाँ से कोई भी सीट अगर वैकेंट होगा एलपी का SER से तो हमें जो है वो बुलाया जाएगा। लेकिन अगर दूसरे जोन के 400 कैंडिडेट जो है अगर इसमें आ जाते हैं, ठीक है, 400 कैंडिडेट अगर आपके SER में आ जाते हैं, तो यहाँ पे जो है कैंडिडेट, यहाँ के कैंडिडेट कहाँ जाएंगे? तो ये रेलवे का इशू के कारण जो है वेटिंग कैंडिडेट को ये भुगतना पड़ पड़ेगा कि, और इसमें जो है, लेकिन जो है इसको जान बताना फ्रेंड ज़रूरी था, चाहे जैसा भी खबर हो, क्योंकि कोई भी अपडेट को देना ज़रूरी होता है ताकि आप लोग आगे का कुछ अगर सोचे तो वो ज़रूर सोचे, इस बारे में आप लोग सोचिए, ठीक है। इसलिए इसको, इस वीडियो को बनाने का ये मकसद था कि एक अपडेट भी देना था। भुवनेश्वर कैंडिडेट वालों के लिए तो अच्छी खबर है कि वो लोग इंतज़ार कर रहे थे, तो उनको जो है अपने बोर्ड में जो है उनको नहीं दिया गया अपने जोन में, लेकिन जो है उनको डाइवर्ट करके SER में भेज दिया गया, ठीक है। इसका अप्रूव्ड भी उसको उन, उन लोगों को मिल गया, तो उनको उनका जो वेटिंग, सॉरी वेटिंग तो वो लोग तो नहीं थे, मेन पैनल में थे, तो उनका जो है ज्वाइनिंग प्रोसेस जो है वो जल्दी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इससे फ़ायदा जो है उनको हो गया, नुकसान इनका हो गया SER वालों को, वेटिंग कैंडिडेट को, जो इस इंतज़ार में थे कि यहाँ से सीट का वैकेंट होगा तो हम लोग इसमें जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड ये एक अपडेट देना था जो आया था, तो आशा करता हूँ कि आप इस अपडेट को समझ गए होंगे और आगे की कार्रवाई के लिए आप लोग जो है वो कुछ करेंगे। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं अगले वीडियो में और कुछ नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।